siachen एक ऐसा युद्ध क्षेत्र जहां दुश्मन की गोलियों से ज्यादा खतरा प्रकृति की कहर से होता है। समुद्र से लगभग बाईस हजार फीट की इस ऊंचाई पर सांस लेने के लिए पर्याप्त ऑक्सीजन तक नहीं, जहां रूह कपा देने वाली माइनस पचपन डिग्री सेल्सियस की सर्दी में होती है तो सिर्फ जिंदा रहने की जद्दोजहद। एक एक कदम बढ़ने के लिए प्रकृति से जंग जीतना पड़ता है। अक्सर सुहानी लगने वाली बर्फ की सफेद चादर यहाँ कफन में तब्दील होकर बिछ जाती है, और जो यहाँ अपने कफन को सिर पर बांधकर दुश्मनों से अपने देश की रक्षा के लिए मजबूत चट्टान बनकर खड़ा रहता है, वो है भारतीय सेना का जवान। ऐसी विषम परिस्थिति में भारतीय सेना के जाबाजों द्वारा siachen फतेह करने की दास्तां, जिससे बहुत से हिंदुस्तानी अब तक अनजान हैं, जो इनसे वाकिफ भी हैं उनमें से भी कुछ इसके कई तथ्यों को नहीं जानते। आज फिर से naarad tv एक ऐसी ही अनसुनी कहानी आप सभी दर्शकों के लिए लेकर आया है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनुराग सूर्यवंशी और आप देख रहे हैं naarad tv की खास श्रृंखला itihas ke panno se। आज़ादी के बाद से ही भारत ने पाकिस्तान से उन्नीस सौ बहत्तर और कारगिल सहित अनेकों युद्ध किए हैं, बल्कि यूं कहें कि ये युद्ध भारत पर थोपे गए हैं, जिनके परिणाम पूरी दुनिया के सामने हैं। लेकिन इसके अलावा कुछ और भी ऐसे मौके आए जब भारतीय सेना के जाबाजों ने अपने पराक्रम और मजबूत हौसलों से असंभव लगने वाले कारनामे करके मिसाल पेश किया। सीमित संसाधनों में भी न सिर्फ दुश्मन की चुनौतियों का सामना किया, बल्कि फतेह हासिल करके भारत के आत्मसम्मान की रक्षा की। इनमें से ही एक है इनकी बहादुरी को बयां करता operation meghdoot, जिसके बदौलत siachen glacier को पाकिस्तान के कब्जे से छुड़ाकर भारत के पूर्ण नियंत्रण में लाया गया था। तो आइए इस घटना को शुरुआत से जानते हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस के बंटवारे के साथ ही भारत पाकिस्तान विवाद का दौर भी शुरू हो गया था। इसी समाधान के लिए उन्नीस सौ उनचास में कराची समझौते का करार हुआ, जिसमें siachen glacier को भारत पाकिस्तान सीमा के दायरे से बाहर रखा गया। हालांकि ये भारत का हिस्सा था, लेकिन वो बर्फ के रेगिस्तान से अधिक कुछ नहीं था, इसलिए उस समय इस क्षेत्र पर ज्यादा चर्चा नहीं की गई और यह भी निर्णय हुआ कि उस क्षेत्र में किसी की ओर से मौजूदगी की कोई हलचल नहीं होगी। लेकिन कहते हैं ना, जो बात से मान जाए वो पाकिस्तान कहाँ। उसने siachen के छत्तीस हजार वर्ग के भूमि को हथियाने की रूपरेखा जियाउल हक के पहले कार्यकाल से ही खींचना शुरू कर दिया। पाकिस्तान ने उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में यूरोप के पर्वतारोहियों को siachen में ट्रैकिंग का आमंत्रण देना शुरू किया। इसकी वजह यह थी कि वो उन पर्वतारोहियों को अनुमति के बहाने भविष्य के लिए कागजी सबूत तैयार कर रहा था, जिनसे वो अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर दावा कर सके। इसकी जानकारी भारत को तब मिली जब कर्नल नरेंद्र कुमार को जर्मनी पर्वतारोहियों के पास नक्शे मिले, जिसमें पाकिस्तान ने siachen के दस हजार वर्ग क्षेत्र को अपने नक्शे में दिखाया था। आपको बता दें कि आज भी पूरी दुनिया में नक्शों के जरिए किए हमलों का सिलसिला थमा नहीं है। सत्रह अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी की तारीख को पाकिस्तानी सेना की ओर से siachen पर कब्जा करने के लिए ऑपरेशन अबाबिल को अंजाम देने के लिए निर्धारित किया गया, जिसकी सूचना भारत को तब हुई जब पता चला कि उसका पड़ोसी पाकिस्तान यूरोप से भारी मात्रा में ऐसे इक्विपमेंट की खरीदारी कर रहा है जो बर्फीले चोटियों में युद्ध करने में उपयोग में लाए जाते हैं, जो उसके siachen में जंग के मंसूबे को साफ जाहिर करती थी। भारत उस समय siachen के हालातों में युद्ध करने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं था, क्योंकि बीस हजार फीट की इस ऊंचाई पर जहां तापमान माइनस सत्तर डिग्री सेल्सियस तक होता है, वहां ऑक्सीजन की कमी और नमी के कारण फेफड़ों में पानी भर जाता है, जिसका बस एक ही अंजाम होता है, दर्दनाक मौत। वहीं पैंतीस फीट तक स्नोबॉल सबसे बड़ी चुनौती थी। आप इसको इस तरह समझ सकते हैं कि अगर कोई वहां रात में एक जगह खड़ा रहे तो वो सुबह बर्फ के पैंतीस फीट अंदर धंसा मिलेगा। और siachen के ये आंकड़े भी आपको चौंका सकते हैं कि अब तक दुनिया के इस सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र में दोनों देशों के सैनिक उतना युद्ध में नहीं मरे जितना यहाँ की प्राकृतिक कहर से। मौजूदा दौर की बात करें तो आज यहाँ मौजूद भारतीय सेना के जवानों को कड़े प्रशिक्षण और सभी संसाधनों के साथ भी काफी मशक्कत करनी पड़ती है और हमारे कई जवान आज भी इसकी चपेट में आकर अपनी जान गंवा देते हैं। वहां उस समय युद्ध करने में कितनी चुनौतियां रही होंगी, आप इसका अंदाजा भली भांति लगा सकते हैं। आप यहाँ ये भी सोच रहे होंगे कि जहाँ की जनसंख्या शून्य हो और जिसका आर्थिक रूप से कोई महत्व नहीं है, फिर उसके लिए विवाद और जंग क्यों? वास्तव में siachen glacier भारत पाकिस्तान बॉर्डर ही नहीं, पी ओ के और अक्साई चीन के मध्य का भाग भी है। उस पर पाकिस्तान के कब्जे का अर्थ था पाकिस्तान चीन की शक्ति का संयुक्त हो जाना, जो भारत के लिए हमेशा ही चुनौतीपूर्ण बना रहता। और पाकिस्तान तथा चीन के मंसूबों के आगे ये क्षेत्र सामरिक दृष्टि से और भी महत्वपूर्ण हो जाता है। पाकिस्तानी ऑपरेशन अबाबिल की सूचना मिलते ही भारत बहुत असमंजस की स्थिति में आ गया। न भारतीय सेना के पास siachen की बर्फीली पहाड़ियों पर युद्ध के लिए गर्म कपड़े और पैराशूट जैसे इक्विपमेंट थे और न ही भारत किसी भी दशा में siachen पर अपने नियंत्रण को खो सकता था। हम यहाँ बार बार siachen की परिस्थितियों की चर्चा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उस समय हालात ये था कि अगर सेना के तीन जवान इस पर जाते थे तो कमांडर उन्हें स्पष्ट बोल देता था कि तुम लोगों में से कोई दो ही वापस लौट कर आएगा, क्योंकि उस समय यही आंकड़े सामने आते थे। कई मौकों पर दुश्मन पर हमला ही हमारे लिए आत्मरक्षा का सबसे अच्छा विकल्प बन जाता है। भारतीय सेना ने भी सीमित संसाधनों के साथ ही siachen पर चढ़ाई करने की योजना बनाई। तेरह अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी की तारीख operation meghdoot के अंजाम की तारीख तय की गई। यहाँ भारतीय जाबाजों के लिए चुनौती ये भी थी कि siachen की भारत की ओर से चढ़ाई सीधी थी, जो पाकिस्तान की ओर की चढ़ाई से बहुत ज्यादा था। लेकिन कोई भी चढ़ाई भारतीय जवानों के ऊंचे हौसलों के आगे बौनी ही थी। siachen glacier कई बर्फीली पहाड़ियों का समूह है, जिसमें ग्योंगला, बिलोफोंडला और सियाला शामिल हैं। इसी को ध्यान में रखकर रणनीति तैयार की गई। वेलाफोंड पर चढ़ाई की जिम्मेदारी कुमाऊं रेजिमेंट को दी गई और सियाला की कमान लद्दाख स्काउट्स को मिली। इसके बाद तेरह अप्रैल के बैसाखी का वो दिन भी आ गया जब योजना के अनुसार operation meghdoot को अंजाम देना था। करीब सुबह सवा पांच बजे चौथी कुमाऊं के कैप्टन संजय कुलकर्णी ने इस कयामत के दिन का आगाज किया। उन्होंने अपने एक साथी के साथ चीता हेलीकॉप्टर से उड़ान भरी, जो बिलाफोंड पर पहुंचकर अपने हरकत में आ गए। दूसरी ओर उनकी बटालियन ने भी मशीन गन और हल्के रॉकेटों के साथ खड़ी पहाड़ियों पर चढ़ाई शुरू कर दी। लेकिन जैसा कि हमने आपको बताया कि ये इतना आसान भी नहीं था। रास्ते में ही एक सैनिक को पल्मोनरी एडिमा नामक रोग हो गया, जिसमें फेफड़ों में सूख कर पानी भर जाता है, जिसका जिक्र हम पहले भी कर चुके हैं। अब घायल सैनिकों को वापस उपचार के लिए भेजना जरूरी हो गया था, क्योंकि जरा सी भी देरी से उनकी जान जा सकती थी और ऐसे हालात में वापस आना संभव नहीं था। उनके पास बस एक ही विकल्प था, रेडियो द्वारा सहायता मांगना। लेकिन रेडियो सिग्नल एक्टिव होते ही दुश्मन को उनकी मौजूदगी का पता चल जाता। इसी बीच भीषण आंधी और तूफान भी आ गया, जिसमें भारतीय सेना का एक जाबाज शहीद हो गया। अब भारतीय सैनिकों ने इसे दरकिनार करते हुए रेडियो द्वारा जरूरी सहायता मांगी, क्योंकि वो अपने साथी के लिए कोई भी खतरा मोल लेने को तैयार नहीं थे और किसी भी हालात में पार्थिव शरीर को वहां छोड़ने को तैयार नहीं थे। तो ये है भारतीय सैनिकों की अपने साथियों के प्रति सहयोग और समर्पण की भावना। रेडियो सिग्नल एक्टिव होते ही पाकिस्तानी सेना भी हरकत में आ गई और इसकी सूचना अपने अधिकारियों तथा आला कमान को दी। अभी ऑपरेशन आमने सामने की लड़ाई का रूप ले चुका था। उसके बाद शुरू हुआ दोनों ओर से भीषण खूनी झड़प। इस ऑपरेशन को लेकर यह बात भी बताई जाती है जिस पर आज के समय में लोगों के लिए विश्वास करना नामुमकिन हो जाता है। जब विलाफॉन की चोटियों पर साथी जवान टेंट में सो रहे थे, तब लॉन्स नायक संजय बाहर पहरा दे रहे थे। तभी पाकिस्तानी सेना के जवानों ने उनके टेंट पर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। तब लॉन्स नायक संजय अकेले मोर्चा संभालते हुए शहीद हो गए। इसके बाद कहा यह गया कि लॉन्स नायक संजय के शहीद होने के बाद भी उनकी उंगलियां गोली चलाती रहीं। आपके लिए विश्वास करना सहज नहीं है, लेकिन भारतीय जाबाजों के ऐसे और भी किस्से हैं जो लोगों के लिए विश्वास करना आसान नहीं है। naarad tv आपके लिए ऐसी ही अविश्वसनीय शौर्य गाथा लेकर आता रहेगा। नायक संजय की शहादत के बाद उनके साथियों ने मोर्चा संभाला और छब्बीस पाकिस्तानी सैनिकों को ढेर कर दिया। इधर विलाफॉन पर फतेह के बाद लद्दाख स्काउट ने याला पर कब्जा कर लिया। इसमें एक यह भी रोचक बात सामने आई। पाकिस्तानी सेना को यह पूर्ण विश्वास था कि इसके द्वारा भेजे गए छब्बीस जवानों ने विलाफॉन पर पहुंचकर कब्जा कर लिया होगा, जिससे उसने हेलीकॉप्टर से अपने सैनिकों के लिए अन्य उपयोगी सामान गिराने शुरू कर दिए जो भारतीय सेना के काम आए। यहाँ हमें सीख लेने वाली बात यह है कि किसी भी चीज की अति हमेशा ही नुकसानदेह होती है, चाहे वो आत्मविश्वासी क्यों ना हो। पाकिस्तान का ये अति आत्मविश्वासी था कि उसने जाने अनजाने में भारतीय सैनिकों की सहायता कर दी। अब पूरे siachen के फतेह के बाद ही इस पर तिरंगा फहरा दिया गया और एक बार फिर भारतीय सेना अपने पराक्रम और कौशल से नामुमकिन लगने वाले मिशन को पूरा कर दिखाया, जो हमेशा ही सभी भारतीयों को गर्व का एहसास देता रहेगा। naarad tv के इस वीडियो का उद्देश्य सिर्फ आपको इतिहास की घटना को बताना ही नहीं है, बल्कि भारतीय सेना की वीरता, त्याग और समर्पण से एक बार फिर से रूबरू करवाना है, जिसे आप आए दिन देखते रहते हैं और उनकी भावनाओं को महसूस करते हैं। naarad tv अपने देश की जाबाजों को सलाम करती है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आज का एपिसोड आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोज़ और पुराने वीडियोज़ देखने को मिलते रहें। साथ ही साथ हमें फॉलो करें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई कहानी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।